Hello class, this is type 10। ये टाइप 10 में क्या कह रहा, क्या होता है कि सपोज करो आज मैंने शुगर खरीदा जिसका प्राइस जो है वो रुपीज़ ट्वेंटी पर के जी, ठीक है। आफ्टर फ्यू डेज कांग्रेस सरकार में rupees twenty per day, after few days जो है मोदी सरकार आया, बीजेपी सरकार आया। बीजेपी सरकार ने क्या किया, शुगर का प्राइस जो है वो रिड्यूस कर दिया। रिड्यूस करके कितना कर दिया, रुपीज़ फिफ्टीन पर के जी, ठीक है। तो अब इसके कारण क्या हुआ कि हमारा पाँच रुपया पर केजी का सेविंग होना शुरू हुआ, ठीक है। तो अब इस फाइव रुपीज़ में हम जो है एक्स्ट्रा कितना शुगर परचेज कर सकते हैं, ठीक है, यही हमें कैलकुलेट करना होता है। या इसी तरह के क्वेश्चंस इसमें कवर अप किए गए हैं, ठीक है। तो <clears throat> क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। A reduction of 20% in the price of sugar enables Mrs. Shah to buy an extra 3 kg of it for rupees 360. Find the original rate and the reduced rate per kg. देखो सिचुएशन क्या कर रहा है यहाँ पर, वही वाली सिचुएशन है कि शुगर है। अभी हम लोग सपोज करते हैं कि कॉस्ट प्राइस जो है हमारा rupees x per KG, means what, means 1 KG, और we can say, we can say rupees x में हम लोग 1 केजी परचेज करते हैं शुगर को, ठीक है। अब क्या हुआ, after few days, after few days price of sugar get reduced, price of sugar get reduced by 20%, by 20%। इसका मतलब क्या, रिड्यूस्ड हो गया, पहले एक्स था अब रिड्यूस, रिड्यूस मतलब माइनस हो गया, कितना माइनस हो गया, 20%, 20% ऑफ द कॉस्ट प्राइस, ठीक है। अगर हम एक्स कॉमन लेंगे तो 1 minus twenty by hundred is equal to x, hundred minus twenty upon hundred is equal to eighty x upon hundred. इसे हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, जिसको क्वेश्चन का प्रैक्टिस अच्छा हो गया है वो आराम से लिख सकता है। रिड्यूस 20% मतलब 100 माइनस 20, 100 माइनस 20, 80, 80%, 80% कॉस्ट प्राइस अब हो गया है, ठीक है। वही चीज़ है, बट मैंने यहाँ पर इलोबरेट कर दिया कि किस तरह से ये ninety by hundred x, eighty by hundred x आया है, ओके। तो अब कॉस्ट प्राइस क्या हो गया है आफ्टर रिडक्शन, आफ्टर रिडक्शन जो है 20% कॉस्ट प्राइस इज एटी एक्स अपॉन 100।
ऑल राइट, अब क्या कह रहा क्वेश्चंस कि तीन सौ साठ रुपए में, थ्री सिक्सटी रुपीज में थ्री के जी एक्स्ट्रा, सपोज करो कि ये थ्री सिक्सटी में थ्री सिक्सटी, सॉरी, रुपी वन में one by X K G purchase होगा, रुपीज थ्री सिक्सटी में one by X into three sixty K G sugar का परचेजिंग होगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो गया, कॉस्ट प्राइस रिड्यूस हो गया था, इसका मतलब अब जो है रुपीज एट्टी एक्स बाय हंड्रेड में वन के जी हम लोग परचेज करते हैं। पहले एक्स रुपीज में वन के जी, रिडक्शन के बाद एटी एक्स बाई हंड्रेड में वन के जी, तो रुपी वन में कितना परचेज करेंगे, one by eighty x into hundred, ठीक है। थ्री सिक्सटी रुपीज में hundred upon eighty x into three sixty, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखो, अब क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर, अब इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किस साइड हम लोग प्लस थ्री एक्स्ट्रा थ्री के जी ऐड करें। देखो एक्स्ट्रा मोर ये सब वर्ड आया था तो आपके बुक में क्या करता है, ये जो ऑब्टेन्ड क्वांटिटी हुआ और ये जो ऑब्टेन्ड क्वांटिटी हुआ उसको दोनों को माइनस कर देगा। सपोज करो ये P1 है, ये P2 है, तो P1 minus P2 जो एक्स्ट्रा है उसे लिख दो। मैं थोड़ा सा और इलेबोरेट करता हूँ इसको, थोड़ा सा रब कर देते हैं स्पेस को। क्वेश्चन के अनुसार चलेंगे हम लोग, जो क्वेश्चन कह रहा उसी के अनुसार चलेंगे। मैंने क्या बताया था आपको कि क्वेश्चन का बस मीनिंग और हिंदी समझ में आ जाए तो हम लोग क्वेश्चन को बना सकते हैं बहुत ही आराम से, ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा, क्वेश्चन कह रहा कि जब रिड्यूस होता है प्राइस, प्राइस रिड्यूस हो गया, प्राइस रिड्यूस हो गया, इस केस में प्राइस रिड्यूस हुआ है, रिड्यूस्ड प्राइस ये है, और इसी में हम एक्स्ट्रा थ्री के जी खरीद, खरीद रहे थे, वही क्वेश्चन करा। लेकिन इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए हम क्या करेंगे, ये थ्री जो है ना इसमें ऐड करेंगे तब जाके इक्वेशन बैलेंस होगा। जैसे सपोज करो कि इसमें हम जो है वो दो के जी खरीदे, इसमें जो है हम फाइव के जी खरीदे, तो two is equal to five हो सकता है क्या? नहीं ना, एक्स्ट्रा तीन के जी किसमें खरीद रहा है, इसमें, तो किसमें ऐड करना पड़ेगा, इसमें। एक्स्ट्रा खरीद रहा इसमें, लेकिन ऐड करना पड़ेगा इसमें। क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो आप, जो मैंने आप एग्जाम्पल से बताया था ना, टू के जी इसमें है, फाइव के जी इसमें है, तो आप इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए थ्री इसमें ऐड करोगे। सेम चीज यहाँ पर है आपका जो है ये थ्री सिक्सटी बाई एक्स Three sixty by x plus three is equal to this one hundred upon eighty x into three sixty. ठीक है, अब इसको सॉल्व आउट करते हैं। इसको सॉल्व आउट करते हैं three sixty plus three x upon x is equal to hundred into three sixty upon eighty x. Okay, ये कितना आ गया? इसको सॉल्व आउट करेंगे तो four fifty. It means three sixty plus three x is equal to four fifty, three x is equal to ninety, x is equal to thirty. X क्या था हमारा? एक्स क्या था? ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस। तो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस क्या हो गया? थर्टी। और रिड्यूस्ड रेट क्या हो गया? रिड्यूस किया था thirty percent, sorry twenty percent, तो रिड्यूस हम करेंगे twenty percent, thirty minus twenty by hundred into thirty, one zero one zero one zero, thirty minus six is equal to rupees twenty four. तो हमारा आंसर क्या हो गया? ओरिजिनल थर्टी रिड्यूस ट्वेंटी फोर। ठीक है, ये देखो, ये क्वेश्चन जो है वो मिक्सचर बेस्ड क्वेश्चन है। मिक्सचर बेस्ड क्वेश्चन मतलब क्या कि दो क्वालिटी जो है किसी भी प्रोडक्ट का एक अच्छा क्वालिटी होता है, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट, और कुछ फेयर या मीडियम क्वालिटी। दोनों को क्या करते हैं, खास करके चावल खरीदो या फिर शुगर ही खरीदते हैं या फिर मसाले पाउडर खरीदते हैं, जो भी क्या उसमें क्या मिक्सिंग करते हैं, मिक्सिंग करके एक एवरेज क्वालिटी प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, इसी मिक्सिंग बेस्ड पर हम हमें जो है ये क्वेश्चन को करना है। अब देखो क्या है, Hari bought twenty K G of rice at rupees eighty per K G, twenty five K G of rice at sixteen पर के जी। ठीक है, तो क्या कह रहा कि दो क्वालिटी का राइस हो गया, एक एटीन पर K G, second twenty five पर K G, sorry sixteen पर K G. He mixed, he mixed the two varieties and sold the mixture at 19 per kg. मतलब क्या है, एक राइस का क्वालिटी ये है, दूसरा राइस का क्वालिटी ये है, तीसरा मिक्सिंग के बाद जो है ये है आफ्टर मिक्सिंग। ठीक है, सिचुएशन आपको समझ में आ गया। <coughs> ठीक है, क्वालिटी वन, फर्स्ट क्वालिटी की बात करते हैं। इसको हम लोग नाम देते हैं क्वालिटी फर्स्ट, इसको नाम देंगे सेकंड क्वालिटी। क्वालिटी फर्स्ट क्या है, रुपीज एटीन पर केजी, एक केजी का रेट रुपीज एटीन। तो कितना बॉट, कितना बाय किया, twenty K G, twenty K G is equal to rupees eighteen into twenty is equal to rupees three sixty. Twenty K G का रेट है थ्री सिक्सटी। अब क्वालिटी सेकंड की बात करते हैं हम लोग। वन के जी का rate rupees sixteen, twenty five K G का रेट क्या हो जाएगा, rupees sixteen into twenty five is equal to rupees four hundred. It means क्या, एक का रेट है थ्री सिक्सटी, दूसरे का रेट है, अ, फोर हंड्रेड। ठीक है, अब क्या है यहाँ पर वो देखो, दो क्वालिटी का राइस है, ट्वेंटी के जी प्राइस थ्री सिक्सटी, ट्वेंटी फाइव के जी टोटल प्राइस रुपीज फोर हंड्रेड। ये दोनों को मिक्स करेंगे तो एक एवरेज क्वालिटी ऑफ राइस मिलेगा। दोनों को मिक्स किया, दोनों को मिक्स किया मत मीन्स क्या, ये ट्वेंटी के जी और ट्वेंटी फाइव के जी दोनों एडअप होकर फोर्टी फाइव के जी हो जाएगा और प्राइस थ्री सिक्सटी और फोर हंड्रेड सेवन सिक्सटी हो जाएगा। ऑलराइट, अब हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास क्या हुआ कि टोटल एडअप करने के बाद फोर्टी फाइव के जी का प्राइस हो गया रुपीज सेवन सिक्सटी। ठीक है, लेकिन हम इसे सेल आउट क्या कर रहे हैं, हम इस मिक्सचर को सेल आउट कर रहे हैं वन के जी एट नाइन्टी रुपीज, नाइनटीन एट नाइनटीन रुपीज। ठीक है, तो find is gain percent. Gain percent के लिए क्या मैंने बताया था कि एसपी मालूम होना चाहिए, सीपी मालूम होना चाहिए और सेम क्वांटिटी का। अभी हमारे पास क्या है, सीपी हमें मालूम है 45 केजी का और एसपी मालूम है 1 केजी का, तो एसपी भी हम 45 केजी का कैलकुलेट कर लेते हैं। SP 45 KG is equal to 19 into 45 rupees eight double five. अब हमारे पास सीपी मालूम है 45 केजी का, एसपी भी मालूम है, एसपी भी मालूम है हमें 45 केजी का है, क्वांटिटी सेम है 45 45, सीपी है 760, एसपी है 855। It means SP is greater than CP. This is the case of gain. Gain percent is equal to, हमें गेन परसेंट निकालना है, gain percent is equal to gain upon CP into 100। Gain is equal to SP minus CP upon CP into 100। ठीक है, S P minus C P eight fifty five minus seven sixty upon seven sixty into hundred is equal to ninety five upon seven sixty into hundred is equal to twelve, one point two percent is the answer. ये क्वेश्चन भी मिक्सचर बेस्ड क्वेश्चन ही है, मिक्सचर बेस्ड ही क्वेश्चन है। हमने पिछले, पिछले क्वेश्चन में क्या किया था, दोनों क्वालिटी जो था उस क्वालिटी 1 एंड क्वालिटी 2 दोनों वन, एक ट्वेंटी के जी और एक ट्वेंटी फाइव के जी को मिक्स करके फोर्टी फाइव के जी का हमें मिक्सचर ऑब्टेन्ड हुआ था। ठीक है, इसमें मिक्सचर जो है फाइव इज टू टू का रेशियो, एक अगर फाइव के जी लेते हैं तो दूसरे को टू के जी लेना पड़ेगा। रेशियो का मतलब तो आपको मालूम है ना, फाइव बाई टू को हम लोग टेन बाई, अ, फोर भी लिख सकते हैं। देखो कैसे लिख सकते हैं, two times and five times, ये क्या आया फाइव बाई टू का ही रेशियो में आ गया। ठीक है, तो चलो इसी कॉन्सेप्ट पर ये क्वेश्चन दिया गया है, बस फर्क ये है कि ये रेशियो दिया हुआ है, ए, इसी को ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा टफ बना देता है, लेकिन टफ है नहीं। अब क्या कह रहा, अब यहाँ पर मिक्सिंग क्या हो रहा, क्वेश्चन पढ़ते हैं। Coffee costing rupees two fifty per K G was mixed with, coffee को मिक्स किया गया, was mixed with chicory costing rupees seventy five per K G in the ratio. ये जो है वन के जी का कॉस्ट है टू फिफ्टी, इसका वन के जी का कॉस्ट है रुपीज सेवेंटी फाइव। ये अगर इसे मिक्स किया गया है फाइव के जी और इसको मिक्स किया गया है टू के जी। All right, for a certain blend if the mixture was sold at two thirty per K G, ठीक है, कुछ हमारा मिक्सचर हुआ उसको हम लोग से, सेल आउट कर रहे हैं वन के जी को रुपीज टू थर्टी में। ऑल राइट, तो ये फाइव के जी का प्राइस क्या हो जाएगा, टू फिफ्टी इंटू फाइव। ठीक है, फाइव के जी का प्राइस हमें मालूम चल गया। अब हमें यहाँ पर टू के जी का प्राइस इसका मालूम चल जाएगा, टू के जी का रुपीज वन फिफ्टी। अब क्या करेंगे, इसको जब मिक्स करेंगे तो दोनों कितना हो जाएगा, एक फाइव के जी और प्लस टू के जी। कॉफी फाइव के जी है, चिकोरी टू के जी है, it means, it means seven K G. All right, ये सेवन के जी हो जाएगा और प्राइस कितना हो जाएगा इसका, one two five zero and one five zero is equal to seven K G का प्राइस रुपीज फोर्टीन हंड्रेड। यहाँ पर क्या आ रहा हमें मिक्सचर का प्राइस वन के जी का प्राइस टू थर्टी, तो इसे भी हम सेवन के जी का निकाल सकते हैं। Seven K G is equal to two thirty into seven is equal to zero one two one six one zero. ठीक है, अब ये क्या है, ये तो कॉस्ट प्राइस है और मिक्सचर को सेल किया गया है, सेल किसे किया गया, मिक्सचर वाज सोल्ड, तो ये सेलिंग प्राइस हुआ हमारा। ठीक है, selling price is greater than Cost price the case of gain, gain percent क्या हो जाएगा, gain percent is equal to gain upon CP into hundred. Gain is equal to one six one zero minus one four double zero upon, uh, one four double zero into hundred. This cancel out, this cancel out, is equal to two one zero upon fourteen, ठीक है, is equal to fifteen percent answer. इस क्वेश्चन को हम लोग दो मेथड से बनाएंगे। फर्स्ट मेथड कंपेरेटिवली बहुत इजी है, लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट, मतलब समझने का दिमाग में थोड़ा सा जोर दोगे क्वेश्चन को सम-, क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। हो क्या रहा है यहाँ पर भाई, ये तो होता ही है हमेशा मार्केट में। क्या करना कर रहा कि, अ, वन के जी मैंने मांगा सब्जी, मैंने बोला कि आप वन के जी दे दो मुझे वेजिटेबल्स, ठीक है। अ, उसने बोला कि सब्जी वाले ने बोला कि भाई वन के जी ठीक है, मैं आपको जितना मैं मैंने परचेज किया था उतने में ही दे दूंगा मैं आपको। सपोज करो कि कॉस्ट प्राइस जो है हमारा, अ, दो सौ रुपया पर के जी है, तो मैं दो सौ में ही दे दूंगा भैया, क्योंकि मुझे दुकान जल्दी बंद करना है, ऐसा बोल के वो हमें दे दिया। हम भी सोचे कि चलो हमारा भी फ़ायदा हो रहा, अ, हम भी जो है सस्ते में ही खरीद रहे हैं। लेकिन वो क्या किया, एक के जी में उस, हमें पैसा देना था दो सौ रुपया, लेकिन वो क्या किया नाइन सिक्सटी ग्राम ही दिया। तो हमें बट ऑब्वियस है फिर भी नाइन सिक्सटी ग्राम दिया, लेकिन हमने, हमें उसे पैसा देना पड़ा दो सौ ग्राम ही। तो हमें लॉस हुआ, कितने का लॉस हुआ, वन के जी बराबर थाउजेंड ग्राम, तो हमें चालीस ग्राम का लॉस तो हो गया। हाँ, अमाउंट में लॉस नहीं हुआ, क्वांटिटी में लॉस हुआ। तो इस क्वांटिटी का तो कुछ पैसा भी होगा। इट मीन्स चालीस ग्राम का हमें लॉस हुआ। चालीस ग्राम का लॉस कब हुआ, जब नाइन हंड्रेड सिक्सटी ग्राम का वेट यूज किया, ठीक है, तो चालीस ग्राम का हमारा लॉस हुआ। तो यानी शॉपकीपर का क्या हुआ, शॉपकीपर का गेन हुआ। गेन कितना हुआ, वो दिस वन, ठीक है ना, नाइन सिक्सटी ग्राम के जगह पर, अ, वन थाउजेंड ग्राम के जगह पर नाइन सिक्सटी ग्राम यूज कर रहा था, तो शॉपकीपर को फोर्टी ग्राम का गेन हुआ, फोर्टी ग्राम का, फोर्टी ग्राम का गेन हुआ। तो अब इसे गेन परसेंट अगर निकालना हो तो हम क्या करते हैं, गेन अपॉन कॉस्ट प्राइस। लेकिन ऐसे अगर परसेंटेज चैप्टर में पढ़ा था कि गेन अपॉन कोई कंपेरेबल नंबर जिससे हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, कंपेयरिंग नंबर इंटू हंड्रेड, यहां पर तो कंपेयरिंग नंबर ही आएगा ना, क्योंकि कॉस्ट प्राइस तो है नहीं कुछ भी हमारे पास, ठीक है। और ये हम लोग पढ़ भी चुके हैं परसेंटेज में। अगर आप लोगों को डो-, कोई डाउट होना परसेंटेज में तो मैं एक अलग से चैप्टर इसमें कवर अप करूंगा, जो लगभग जितने भी तरह के परसेंटेज के क्वेश्चन आते हैं वो मैं सब इसमें डाल दूंगा। जैसे आप मार्क का परसेंट निकालते हो तो मार्क अपॉन टोटल नंबर। कभी आप बोलते हो कि सर नंबर अपॉन, आप लिखते हो यहाँ पर ओरिजिनल नंबर, सर कभी बोलते हो आप नंबर अपॉन कंपेयरिंग नंबर, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। कभी बोलते हो कि sir number upon cost price, क्या सर हमेशा कुछ हमेशा चेंज करते रहते हो, मेरा तो दिमाग काम नहीं करता। तो मैं इस चीज़ को जो है ना अलग से कवर कर दूंगा इस चीज़ को। ओके, अभी हम लोग जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसको समझते हैं। अगर इस तरह के कई क्वेश्चन और भी आपके दिमाग में आ रहे हैं, आप पुटअप करो, हम एक साथ कंपाइल करके आपको वो प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। अभी देखो, gain percent is equal to gain upon comparing number. Gain है 40 ग्राम, कंपेयरिंग नंबर क्या होना चाहिए, 960,000, 960 होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम 960 ही यूज कर रहे हैं ना, 960 ग्राम ही यूज कर रहे हैं, into 100। Okay, this this cancel out, this is 24, आपका परसेंटेज आ जाएगा I think four one by six percent answer. ठीक है, ये फर्स्ट मेथड हुआ। फर्स्ट मेथड क्या था, ये बस ट्रिक था, एक ट्रिक था हमें। अब सेकंड मेथड जो है एक्स बना, एक्स सपोज करके बनाएंगे इसे, ठीक है। ए डिसऑनेस्ट डीलर प्रोफेसेस, देखो प्रोफेसेस वर्ड है यहाँ पर, वो किसी तरह से जो है कहता है वही जो मैंने बताया था कि जितना मैंने जितना मेरा कॉस्ट प्राइस पड़ता है उतने में ही आपको मैं दे दूंगा, लेकिन उसने चीटिंग किया, क्या चीटिंग किया, ये किया। तो देखो गुड्स, गुड्स यूज किया गया है, गुड्स के बारे में हमें कुछ भी नहीं मालूम है, ठीक है। हम लोग सपोज करते हैं कि cost price of goods is equal to rupees X, cost price of 1 gram goods is equal to rupees X. तो हमें कॉस्ट प्राइस ऑफ 960 ग्राम कितना आ जाएगा, rupees 960 into x. Okay, अब क्या कह रहा है यहाँ पे, कॉस्ट प्राइस ऑफ 960 तो निकल गया, कॉस्ट प्राइस 1000 ग्राम का भी निकल गया हमें, 1000 इंटू एक्स। अब यहां पर क्या कर रहा कि सेल कर रहा, सेल किया है, sale, selling price, selling price of goods कितना हो जाएगा। सेलिंग प्राइस ऑफ गुड्स कह रहा है क्या कि सर मैं जितने का खरीदा हूं ना उतने का बेच दूंगा। तो खरीदा मतलब कॉस्ट प्राइस, और कॉस्ट प्राइस जो है 1000 ग्राम के बराबर हो जाएगा सेलिंग प्राइस, और 1000 ग्राम का सेलिंग प्राइस क्या है, 1000 एक्स। क्यों देखो क्या सेलिंग प्राइस जो है कॉस्ट प्राइस ऑफ 1000 ग्राम के इक्विवेलेंट क्यों है, क्योंकि उसने बोला कि सर जितने का मैंने जो है वो परचेज किया है उतने में ही आपको सेल कर दूँगा। सेल कितने का करूँगा? जितने में मैंने परचेज किया है। तो परचेज मतलब कॉस्ट प्राइस जो है 1000 ग्राम मैंने परचेज किया है उतने में ही मैं बेच दूँगा, ठीक है। और यहाँ पर सेलिंग, सेलिंग कितना कर रहा? सेलिंग तो कर रहा वो, अ, 960 ग्राम का, सेलिंग कर रहा 960 ग्राम का, ठीक है, is equal to thousand x, ये हो जाएगा। अब देखो हमारे पास क्या है, कॉस्ट प्राइस जो है 960 का होना चाहिए कितना, 960x, लेकिन यहाँ पर सेलिंग जो है वो 1000x है, यानी क्या है, selling is greater than cost price, ठीक है। तो this is the case of gain. Gain कितना होगा, गेन, गेन के बाद गेन परसेंट निकालेंगे, gain percent is equal to gain upon CP into 100। Gain कितना है, SP minus CP upon CP into 100 is equal to SP कितना है थाउजेंड एक्स, सीपी कितना है nine sixty x upon nine sixty x into hundred is equal to forty x upon nine sixty x into hundred. X x cancel out, this upon twenty four, this is equal to six one by four percent हमारा आंसर। क्या आया था फर्स्ट केस में, यही आया था ना हमारे पास, forty upon nine sixty into hundred. Forty कैसा आया था, 40 ग्राम का क्या था, 40 ग्राम का उसको शॉपकीपर को फायदा हुआ था, कितने में, 960 ग्राम में। सेम सिचुएशन यहाँ पर भी आ गया जब हम एक्स लेकर बनाया तो, ठीक है। तो आप क्या करोगे, शॉर्टकट भी याद रखोगे। और ये क्वेश्चन में क्या है, थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है कि सेलिंग प्राइस 960 ग्राम का थाउजेंड एक्स किस तरह से हो गया, तो शॉर्टकट याद रखना, उस पर जो है ये इक्वेशन याद बन जाएगा। और फिर जब क्वेश्चन बनाने लगोगे तो इस तरह का इक्वेशन ना आए तो आप थोड़ा सा एनालिसिस करना और इस तरह का इक्वेशन ले आना, तो आपको एग्जाम में 100% मार्क्स आ जाएँगे। Thank you class, we have covered every type of question in profit and loss, and I challenge you, you can solve any type of question from your syllabus and also from competitive books, even in bank manager. For if you are planning for a bank, being a bank manager, then also you can solve all these questions. Okay, thank you, goodbye.